हलो क्लास, वेलकम राग बच्चो, लो पहरे बच्चो, स्टार्ट कर रहे हैं नया लक्चर, वो मार्केटिंग का फर्स्ट एलेमेंट, फर्स्ट पी ओप मार्केटिंग हम खदम कर चुके हैं बेटा प्रडक्ट, ठीक है दि ब्रेंडिंग, पैकेजिंग, लेबलिंग, तीनो की बात कर लिए बेटा उसा, अब बेटा मार्केटिंग का सेकेंड एलेमेंट, सेकेंड पी स्टार्ट कर रहे हैं प्राइस, लो बेटा, सामने देखो सब, बहुँ प्रड़क्ट या प्रड़क्ट मिक्स पे सारी बात खदम कर चुके हैं, नेक्स्ट एलेमेंट स्टार्ट कर रहे हैं बेटा, प्राइस मिक्स या कहलो प्राइस, बेटा जब प्रड़क्ट की डेफिनिशन बताई थी ना तो बेटा price की sense में बताइथी इस बाद करेंगे तो हमेशा इस की definition condensed में बताते हैं बीटा price क्या होता है size refers to the amount of money which customer is ready to pay for the product Rip बेटा प्राइस वह अमाउंट है जो कस्टमार प्रड़क्ट के बदले में देने को तयार रहते हैं कि सिंपल बात बहुत सिंपल एक ही टॉपिक है प्राइस में जिसके आने के चांसे पेपर में लगवाग हंड्रेट पर सिंट है ठीक है जी मेरे साब से तो आना ही चाहिए कंफर्म्ड है कैसे ही डायरेक्ट के स्टडी में पर आएगा जबूर वह टॉपिक का नाम है फैक्टर अफेक्टिंग डिटामिनेशन और प्राइस वह कौन-कौन से फैक्टर है बेटा जो आपको प्राइस फिक्स करते टाइम दिम प्राइस कर रहे हूं सबसे पहली चीज जो दिमाग जानी चाहिए वह बिटा प्रड़क कॉस्ट विटा पहले तो यही देखो गेंगा कि मुझे प्रड़क की कॉस्ट क्या ही है उसी आप से तो प्राइस चार्च पर होंगे कि प्रड़क की कॉस्ट मान दोएक एक्स अमां जब आप प्रड़क्ट की कॉस्ट डेकर माइन करोगे तो आप चाहोगे कि बैटा वेरीएबल कॉस्ट भी कवर करो पूआ फिग्सड गॉस्ट भी कवर करो सेमी वैलियेबल कॉस्ट भी कवर करो विटा हो सकता है आपने अगर माइक्रो एक्नमिक्स पढ़ा तो इन दोनों कॉस्ट के बारे नशुन नहीं तो आग जो बीटा एक बिसनेश जब भी अपने परड़क का प्राइस डिटरमाइन करता है वो चाहता है तीनों तरीके की कॉस्ट कवर कर पाए ठीक है ना जी सबसे पहली बात बेटा फिक्स कॉस्ट क्या होती है बिटा फिक्स्ट कोस्ट इस्ट इर्रस्पक्टिव अब दा लेवल ओफ उपूट कि आप क्या लेवल ओफ प सब्सक्राइब कर लेते हैं आपकी फेक्ट्री का रेंट फेक्ट्री गंट एक फिक्स कॉस्ट है अब बेटा आपने एक भी युनिट नहीं बनाई ताला लगा खड़ावा वोच मेन है उसे इस वाद से मतलब नहीं आप कितना प्रड़क्शन कर रहे हो उसकी सेलरी फिक्स्ट है ठीक है ना जी आच्छा है ताला लगा दो उसे को टेक केर करता रहे इस बिल्डिंग की तब देना आपने बीटा जारी उनिड़ बनाई तब देना दस अज क्या होती है किसली बार एक बात बताई थी अगर आपको दिखाना पिटा मोस्ट बच्चे 11th क्लास से जो पढ़कर आते हैं वही डेफिनिशन बताते हैं जब क्यों वह इस डेफिनिशन की बात करोगे ना जो आप मुझे वरियेवल कॉस्ट के बता रहे हो वो नाइंटी प लेख लेना में भी पताऊंगा आपको बच्चे कहते हैं वरियेवल कॉस्ट के बिचेंज विद लेवल अपकोट बिटा दो बाड़ ओर एड़ कर दो इन डारेक प्रपोर्शन वह कोस्ट होती है जो चींज होती है लेकिन बेटा इन डारेक प्रपोर्शन बिल्कुल डारे प्रपोर्शन गा क्या मतलब है वागो आपने कोई उनिट नी बनाई कोई कोस्ट नी आएगी आपको आपने एक उनिट बनाई दो सो रुपे मानलो कोस्ट है रो माटीरियल की आपने दो सुसरी उनिट बनाई 400 कोस्ट है तीसरी बनाई 600 है चार बनाई 800 है पांच बनाई 1000 ह हर लेवल पे बिटा proportion remains the same हर लेवल पे proportion एक है बिटा 400 upon 2 कर लो 200 proportion 1 600 upon 3 कर लो proportion same रहेगा तो variable cost क्या होती है वे changes with the level of output जैसे ऐसा output बदलता रहेगा यह cost बदलती रहेगी पट बढ़ लेगी कैसे बिल्कुल डारेक proportion बिल्कुल डारेक्ट ठीक हर लेवल पे proportion same रहेगा ठीक है तो बढ़ो semi variable cost क्या होती है बेटा semi variable नाम से समय आ रहे है थोड़ी सी variable तो थोड़ी सी थोड़ी सी fixed जादा तर बेटा salesman की salary एक best example होता है semi variable cost का बबो आपने एक salesman को कह दिया कि तेरी salary है 10,000 रुपे महिना आप कैसे ensure करोगे कि वो गरगर जाकर product दिखा भी रहे के नहीं बेच भी रहे के नहीं तो आप बेटा कभी भी उसको salary ऐसी देने में विश्वास नहीं रखते सीधा 10,000 रुपे महिना देदी आप उसे कहते हो तेरी salary ना 8,000 रुपे महिना है fixed यह तो देंगे देंगे plus तेरे को 10% देंगे of the unit source बेटा जितने MRP का समान बेचेगा तु ठीक है ना उसका 10% लेजी ठीक है ना अब अपनी जौरत को बेचेगा घर घर जागे ठीक है ना मानो उसने कोई भी यूनिट ना बेची तो भी 8,000 तो मिलेंगे मानो उसने एक यूनिट बेची और मेरे बेटा एक प्रड़क की कॉस्ट है 10,000 रुपे MRP है 10,000 रुपे ठीक है बेटा 10,000 का 10% एक हजार रुपे मिलेगा और 8,000 तो fix मिल रहा है तो 9,000 रुपे मिल रहा है उसको मानो उसने दो यूनिट बेची तो बेटा उससे 10,000 रहा है था रहा है जाल रहा है। सेम कहानी चल रहा है अब एक बार दाताओ जो आप बरीवल कोस्ट की देविनेशन बोल रहे था वह देविनेशन तो यहां पर भी चल जाएगी विच इंचे सिर्ट विद लेवल अपाट पोट एक ऑपकी डेविनेशन गिलत नहीं है sir changes with the level of output and direct proportion it also changes with the level of output but not in a direct proportion यह देखो यह proportion कभी same रही नहीं सकता 9000 proportion 1 5000 proportion 1 बिटा और कम हुझ जाएगा ठीक है ना अब आप देखलो पॉइंट में जा रहा है ठीक है जी क्या आएगा यह आएगा 667 अच्छा यह यह आएगा 11,000 डिवाइड है ठीक है जी कोई लिक्कत कोई परिशानी तो लिए पीटा एक चेंज़ विर्दा लावल ओपूर्ट बट नॉट इन डारेक्ट प्रपोर्शन ठीक है जी तो पीटा एक मैनुफेक्चर अब जाता है जब भी वो प्राइस फिक्स करें किसी भी कॉमोडिटी का तीनों तरीके की कॉस्ट चार्च कर लें फिक्स्ट भी वेरियेबल भी समझ में आती है पीटा बात ठीक है पहला फैक्टर कंसीडर कर लिया प्राइस फिक् सुनना वह पहले डेमांड की बात करते हैं फिर योटेले टीक की पीटा डेमांड अगर आपने कोई ऐसा प्रोड़क्ट बनाया है जिसकी डेमांड इलास्टिक डेमांड है इलास्टिक समझते हो ना कि हल्का सप्राइज बढ़ानी कि डेमांड काफी गिरेगी इतनी इलास्टिक डेमांड है कि अगर एक रूपा भी बढ़ा दिया जैसे थम्स अप कोका कोला पेफसी मानों तीनों पंदरा का बेच रहें एक ने जैसी सोला करा सबसकी डेमांड देखना कितनी तेजी सजाएगी अगर आपने कोई ऐसा प्रोड़क्ट बनाया जिसकी डेमांड इलास्टिक डेमांड है यानि कि आपने एक रूपा भी प्राइस बढ़ाया तो डेमांड काफी शिफ्ट होगी थोड़ी बहुत भी नहीं होगी शिफ्ट बहुत कम हो जाएगी एकदम से तो पीटा ऐसे किस ए प्राइस में बढ़ाना नहीं नहीं की और प्राइस एो प्राइस एट लो लेवल अपने प्रैस को कम रखो ठीक है और अगर आपने कोई ऐसे जिसकों डेमांड इंफ़िक समझते हो जो हैं जो दो तो इन हो प्राइस पे कर रहा है उसको लगता है प्राइस के कमपारिजन में मुझे उतनी यूटिल्स का साटिस्फेक्शन मिल रहा है तब तक तो वो खरीदता रहेगा लेकिन अगर उसे गलती से भी लगा ना किया मैं प्राइस तो पे कर रहा हूं 500 पर मुझे नहीं लगता है यह मेरे को इतने रुपे के बराबर का सटेस्फेक्शन दे रहा है तो वो भाई नहीं करेगा कभी भी प्रड़क्ट आपका यह वेटा हमारे साथ भी है कहीं बार हम कोई चीज खाते हैं ठीक है ना हम कहते है यार वर्थ है 500 रुपे देना वर्थ भी तो पचास की नहीं हो नहीं चीज जिसके 500 पे कर रहा है कि वरती नहीं है कबाड़ा बना रख है कुछ भी डैसा तो अब कस्तमर आपका प्रोडक्ट तब तक ही भाय करता है जब तक उसको लगता है कि इंदा टंस ओफ मनी उतने यूटिल्स का सटेस्फेक्शन मुझे म बिल रहा है मैंने लास्ट टाइम आपको बताया भी था टाइंग की बात है मैंदी ने पीजा स्टार्ट किया था चॉक्लेट पीजा मैंने एक बार खाया दुवारा कभी ने खाने थे का ना बिल्कुल जहंट मैंने इसकी तो तीन सुब पचास काश्पस के फ्रॉक्स था या तो कस्टमर भाई नहीं करता बार बार यह चीज़े एक बार बार करेगा उसको लगेगा कितना स्टेस्फेक्शन उसको नहीं मिला चोड़ देगा दुबारा कभी नहीं वाई करेगा ठीक है ना और वह वो यह अनलाजह आपको होने लग जाता है रिपीट ओंडर से कि उसको साटेस्फेक्शन मिल रहा है के नहीं अगर कभी को रिपीट ओडर नहीं आ रहा महीनों महीनों तक तो वेटा कम्पनियां खोद बखोद प्रड़क्ट अब दगर देती है या प्राइस बिरा लेती है वो प्रिजा कहां गया किसी को नहीं पता कि छे महीने बेनी लगे कहां अगया पता नहीं है मार्केट्स आउट कि समझने आई लेटा बात क्लियर है पहली बात समझने आई थी प्रड़क्ट कॉस्ट देन वेटा यूटिलिटी या डिमांड दोनों लिखनी है इसमें बाते पहले डिमांड की बाद एक पारग्राफ जिसका कोई कॉमपटेशन है नहीं है दूर दूर तक इसम्प्ली मीन्स आपकी मॉनोपोलिया उस प्रड़क्ट कोई नहीं आसपास पर इनिट कर रहा कोई और वो क्या करें कि प्यूर प्राइज आई लावल ठीक तक कमाओ मोनोपोलिया कोई कॉमपटेशन नहीं है जब कॉमपटेशन आए का तब भी तो गिराओ गेना रेट तो अभी तो खालो जब तक मोनोपोलिया और मांगो आपने कोई ऐसा प्रड़क्ट बनाया जिसकी पहले से बड़ी कट मार्केट है मार्केट ही बहुत खतर नाक है कॉमपटेटर बैठ है दस पंद्रह तो बीटा ऐसे किसिस में कीप यूर प्राइज आट ता वेरी लो लग विटा इवन आप अपनी कॉस्ट पर बेचो चुरु मैं घवाने के मत सोचू कि तभी टिक हो के मार्केट है वरना टि सब्सक्राइब है कि एमरेफ जैसा प्लियर सीट जैसा प्लियर रालपो टायर गुड़ इयर ब्रिट स्टोन अपोलो टायर मिस्टी एक से बड़कर एक नाम है ठीक है ना सर आज अगर आप टायर मिनिफेक्ट्टर करते हो ना तो सीरियस एडवाइस सर कॉस्ट पर बेचना शुरू कर दो कि तब कुछ होगा आपका भविष्य में साल तो साल बाद जाकर अगर आप सोचोंगे ना आज ही मैं प्राइज इनके बराबर रग दो सर बोल जाओ आपकी कभी कोई मार्केट बनी नहीं पाएगी ठीक है ना जी क्लियर है बेटा बात तीन बाते कोई समस्यात हो निए बबो फोर्थ हैडिंग इस गर्मेंट एंड लीगल रेग्यूलेशन बबो अगर आपने कोई प्रड़क्ट बनाया नहीं तरफ देखते रहो ही अगर आपने कोई प्रड़क्ट बनाया और बेटा उसक का दाम फिक्स कर दिया है तो वेटा फिर तो प्याई बात रहगे कि मैं क्या ही प्राइस शार्च कर दो रहुए मैं कहता हूं वेटा आप बनाते ओ सॉल्ट है नेसैसिटी ए है थीक है नेसैसिटी है मानते हो चूगर के विदीन जिनना रह सकते हो कि सौल्ट के बेनानी कुछ दिन के बाद जब आयोडीन खतम होने लगे गा तो पता लगेगा ठीक है ना शुगर यह कहने की बात हैं मित है हमारी फैमिली कहते हैं नहीं दिन में एक बार चीन नहीं का वेगा कुछ नहीं होता कुछ भी नहीं होता मैं ऐसे लोगों भी रानता शुगर ना खानेवाले के चैले परई फिक है ना वह वह लेकिन नमक के ने गानदा तो इन गा सकते जेंशल गुट से बीटा नॉमली गर्मेंट किसी भी बिजनस में इंटरवेंशन नहीं कर सकती लेकिन अगर आप एजन्शेंशन गुट्स बेजते हो तो बिटा गर्में कि आपको डवन ने क्या कि इंटर्वींशन कर दी और जो आपके पेड़कर राम कर दिया गाọमने ब Zuker vindure मेरे सामने मुद्थी कि प्राइस कीlais इंटर्वेंशन कर सकती इंटर्वेंशन कर है और अनिशा रहेगा है ठीक है ना एक इंडिया में कानूना इसेंशल कॉमोडेटी एक 1955 एक गर्मेंट को राइट देता है समझ में आती है मैं कहता हूं किसी ने बेटा कोई ड्रग बना दी जो लाइव सेविंग ड्रग है ठीक है और उसने कहता नहीं यह तो मैं टैबलेट एक लाग की वेच्छूंगा यह कि पर्मेंट ने रड्रेग्ई लेट कर दिया उसके बिस्नस में इंटर्वेज्ट किया और प्राइस को रड्रेग्ईुलेट करके फिक्स कर दिया पांसो पर य सकताई अब मेरे पास यह कोई मुद्धा थोड़ी है कि क्या प्राइस फिक्स करो गर्वर्ण है जब रेगुलेट करी लिया तो उसी प्राइस पर बेचना पड़े है थीक है जी चार हैडिंग कोई समस्या तो नहीं किसी बच्चे की बड़ाएं बात पागे बभू फिफ्थ हैडिंग इस प्रॉफट मैक्सिमाइजेशन नहीं प्राइजिंग ऑब्जेक्टिव इसमें फर्स एडिंग है इसमें चार एडिंग है अलग-अलग ठीक है ना जी ब निए देख लो कि प्रॉफट मैक्सिमाइज आपको शॉर्ट रन के करना है या लॉंग रन में चोट्र कने लॉंग करना है विद्धो फिर देखो सब्ट shut चोट रन में हमीर हो सकते हों ठीक है बहुँ और अगर आपका ए में मुझे प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन करना है बटे ना लॉंग रन तो तो सर कीप यूर प्राइज आट लो लेवल वेरी लू लेवल दाम को बेटा कम रखो ठीक है ना दाम कम रखो गे बेटा जादा फुट फॉट फॉल बढ़ेगा फुट फॉल बढ़ेगा दीरे दीरे लॉंग रन में थोड़ा थोड़ा दाम बढ़ा कर कमा सकते है लिए बेटा बात ठीक है जी दोनों ही फिलोसपी वैलेड है कहीं दुनि यहार मार्केट्ट शेयर लीडर्शिप एक पर कर देता हूं थोड़ी इसी Heat Gio 5G के launch से पहले ठीक है मैं वह बात करना हो जा रहा हूं जब Gio 5G 4G नहीं थे मार्केट ठीक है बीटा एक बहुत ठीक ठाक ठीक ठाटी परसंट के एप रॉक्स वोड़ा फोन का था ठीक है सुने ना समने सुने बेटा 30 परसंट के एप रॉक्स शेयर भारती एय चेंश एटल का था ठीक ठीक ठाक मैं चेहर बेटा 25 से 30 परसंट के बीच में आईडिया का था ठीक है जी और बेटा बचावा जो भी 15 परसेंट है उसमें बेटा चुटना बुटना बहुत कंपनियां थी टाटा डोकम और यूनी नोर एर सेल और भी टैली कॉम्मुनिकेशन कंपनियां और भी हो सकते आपने सुनी हूं ठीक है ना जी वह यहालात थे तीक है मार्केट मार्केट शेयर का मतलब मेरा खल सब समझ गए होंगे कि अगर मार्केट में 100 कस्टमर हैं तो 30 कस्टमर एटल पे थे 30 बीटा वोड़ापोन पे थे 25 आइडिया पे थे और बच्छे का 15 परसेंट चोटी मूटी अधर ब्रैंड्स पर थे चीक है यहालात थे बभू अब सोच जाएं निकले मार्केट में तो साथ साथ लोग मेरी सिन खरीते हैं मेरे रिचार्जिस पूछें दूसरे वरेंड को बोलते हैं तो सब कैसे कर पाया गया है वह सिंपल लाइवल और इवन फ्री वाट तो अगर मार्केट शेयर में लीटर बनना है तो पन गया का नहीं कि विटा अधर व्रेंट तो मुझे लगता बचाई कुछ नहीं है ठीका ना बी असनल के फास होगा आद्दा परसंट क्यास परस्टेक बाकी तो नजड़ नहीं आते वड़ापन आइडिया मर जोगे इतने मुखदमें होगे इनके ओपर इतने करजे चड़गे कि इनका भी मार्केट शेयर कुछ नहीं बचा पांच एक परसंट भी नहीं होगा ठीक है जी एटल का हैट एक ठाक चलो दस बारा पंदरा परसंट सब खताम कोई रस्ता ही नहीं बचा है कोई ओप्शन ही नहीं लोगों के पास तो सर अगर मार्केट शेयर में लीडर बनना है एक ही तरीका है बनने का कीप यॉर प्राइज एट लो लेवल जीगा जी बहुँ थर्ड एडिंग पढ़ना सर्वाइविंग ना कॉंपरटर मार्केट बीटा इसकी थर्ड एडिंग और थर्ड में हैडिंग दोनों लगवग इस जैसी है थर्ड में हैडिंग थी एक्स्टेंट आफ कोंपोटेशन इन्हार्केट और यह एडिनुए सर्वाइविंगे ना कॉंपोटेट यह मार्केट लग वाग लग जैसी वात बिटा अगर आप किसी ऐसी मार्केट आँ एंट्री ले रहो जांक प्रैस लो रखे ईवन इसके लिए बाद वोल याती है CLAIR YOUR STOCK अट भी अपने स्टोक को क्लियर करो अट BOP मतलब Best Obtainable price मतलब Simply बोले तो at cost कोस्ट पर बिच्छों तभी मार्केट में टिक सकते हो ठीक है ना जी जो बाबा जी ने एंट्री ली ऐसी तो ली पतंज ली कि अब यह मार्केट तो देखो में कोलगे लोजर प्रेप सुडेंट डाबर रेड यह स्टैबलीजड रेंट कॉंपेटिशन और आप एंट्री ले रहे हो ठीक है ना जी बाबाजी ने वैसे तो इंडियन के गुटने पर वार किया हुए बताता हूं हर वार उनकी एक ही फिल बोटता चाह लगता है ने थे बस मीन अना वस सब कुछी सी में इस याँ प्रडक्ट में बस उनने आवरवेद कर घर खेस्ट ऐसी कर दी एंडियन इंडियन्स कुछ है अच्छा बहुत बढ़िया जब प्रड़क्ट वेच रिया हुँ आवरवेद कर कर चे साराह अइवाह लुससा थोबरी यहीट को चलब हो तो किया अपस्ट सम्सक्राइब कि इसकी तुर्बता स्रवादिशिप ज़स्व थिए। अगर आपको प्रडक्ट का टीमे लीडरश है यह अबज्टिव आपका देखो फिन पर बेटा हाई कॉस्ट पर राते उसको कवर करने के लिए आपको हाई प्राइज चार्ज करने ही पढ़ें के प्रॉड़ी में लीडर बनना तो बेटा हाई प्राइज चार्ज करने पढ़ेंगे सब्सक्राइब बनाने के लिए बेटा सी बाता है जो प्रड़क्त खरीद रहा है उसको गवर करने के लिए हाई प्राइजी तो चार्ज करने पड़ेंगे कि हाले डाविट सब्सक्राइब तो बेटा बहुत ज्यादा कॉस्ट लगानी पड़ेगे और कॉस्ट लगाओ के बहुत ज्यादा तो बिना हाई प्राइज चार्ज करें वह कॉस्ट कभी कवर ही नहीं होगी चीक है बेट क्लियर है बेटा बात कोई दिक्कत कोई करिशानी तो नहीं बड़ाएं बात को आगे बबु लास्ट हेडिंग जो है कि कुछ चीजे कंपनी की तरफ से हमें फ्री मिलती है सर्फ दुनिया में फ्री कुछ नहीं है आपका मुकालता है मैने फैक्टर हर कॉस्ट चार्च करता है हर कॉस्ट इवाव बताओ आज आप एक्टिवा भरीट कर लाए ठीक है लिखा वाए ठी सर्विस प्री सच्छ में प्राइस प्राइस फिक्स किया एक लाग पांच अजार ने तो खाली वह पांच बाते धिहान मीने रखी जो आपने पढ़ ली इस चिए उसने जो जो फूरी दिया सबके पैसे चार्च कर दो चार दो चुगे पैसे, आपको पता है ये कंपरी तक कैसे आते हैं, मतलब आपके authorized dealer तक कैसे आते हैं, मैं आपको समझाता भी हूँ, पिछली बार भी समझाता है, सुन लो, आज आप service कराने जाओ, ठीक है, साहरनबुर में स्वात्ती होंडा फर, ठीक है, और अपनी service book ले ज जाड़ते हैं, और रख लेते हैं, ठीक है, जब आपने एक लाग पांच हजार रूपे परचेस के टाइम पर दिया थे ना, मालो, स्वाती होंडा बुस में से 10 जार रूपे या 15 जार रूपे मिलते हैं, ठीक है, तो उसने 15 जार रखे है, उसकी जम्मेधारी क्या होती है, 90 जार रूपे का चेक बेज़ते हैं, यह जम्मेधारी होती है, 90 जार रूपे में सर्विस के कॉस्ट बगारा सब कुछ पहुची होई है, कंपनी के बास, अब यह कंपनी से कैसे क्लेम करते हैं, स्वाती बंडा वाले बता दिता हूँ, एक महीने में जितनी भी सर्विस करे और रह महीने आता है, ऐसे आते हैं वैसे वापस, तो कुछ भी फ्री नहीं है बेटा, इबाद बताओ, सैमसंग हमें वरांटी देता है हमारे फोन पर वानियर की, सर्च सर्च बताना, वरांटी फ्री होती है, कुछ भी नहीं होता, बेटा वो अपने सर्वे से जानते हैं, हर सौ में से एक फोन खराब होते हैं, मालो हो एक पर्टिकुलर मॉडल समझ लो, पोई भी मालो S22, उन्हें पता है अपने सर्वे से कि हर सौ में से एक फोन में तो दिक्कत आनी आनी है, और दिक्कत बड़ी मेजर आ जाती है, बीस बीस तिस से हजार कंपनी के लग जाते है कंपनी को लगा चब 30,000 रुपे लग जाते हैं हमारे, 100 प्रड़क्ट बेचने में एक में कमी आती है, divided by 100, 300 रुपे पर प्रड़क कॉस्ट बढ़ातो, तो जब प्राइस फिक्स होता है ना उसका, कि 47,000, उस 47,000 में 300 पहले ही जोड़ जोगे हैं वो, जो फ्यूचर में कम पहले आने वाले है और वो भरेंगे अपने सर्विस सेंटर पर पर प्राइस पहले जोड़ चोप अगता है, ना फ्री सर्विसिंग ना वरंटी ना गरंटी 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 एक्जामपल या था आपको पिश्ली बार, HD घार, सारंबुर के एक बड़ी फेमस चॉप है, ठीक है, डैश इलेक्ट्रानिक, ठीक है, बताओं लागा भी नाम भी आपको, ठीक है, जब फोन चलते थे ना, हमारे टाइम बर, स्मार्टफोन नहीं नहीं आये थे, या कीपड़ फोन, तो हम SD काट डाला देते थे, इतनी मेमरी नहीं होती थे, इंटरनल, इंटरनल मेमरी तो ऐसे होती थी, 16GB, 8GB, ठीक है, न, HD card डालते थे, 64GB, 128GB का, तो मैं को और HD card खरीब नहीं गया, तो मैंने पूछा, जैसे, 256GB का HD card कितनी का है, तो उन्हें मेरे को कुछ प्राइस बताया, 600 रुपे का, let's suppose, मुझे नहीं पता, जäreच घराब या, 600 रुपरे का, ठीक है तो मैंने और इसमें गरण्टी है कि नहीं है, का रहन्टी नहीं है, क्याता, गरंटी यहै तो 900 का, थो साल की गरी अच्छा, को थे, तो मैंने, देखा पसंथ कि आ खिक है, आ ख ठीक है, आप गरेन्टी है तो वह exercise थक् amazing शरके या है तो मुझे समय में आए यार मैं का बुद्धू बंद्धू हूं यार गरंटी की पैसे मुद्धू तो लेगा वो तो वही प्रड़क्ट है विदाउट गरंटी 600 विद गरंटी 900 वही प्रड़क्ट है अब समर्रे हो वो भी जानता है कि तीन-चार प्रड़क्ट वेचोंगा एक आदा तो खराब होगा ही एक आदा खराब होगा तो 300-300 पहले ही निकाल लो वालो चार प्रड़क्ट उसने वेचे 300 वह फालतों ले रहा गरंटी के नमके बारासों उसने निकाल लिये अगर एक खराब भी हो गया 600 देने भी आइसे जुड़ते सो भॉक एसे मैं ठीक है जी कोई दिकत कोई परिशान नहीं तो नहीं ठीक है ना कई बार कस्टमर के डिवांड होती है सर मेरे पड़कोझ ना ऐसे नहीं ऐसे पटकर दो आपको नहीं लगता कि पेयकेजिंक कोस्ट भी निकाल लेते होंगे वो या आपक पर चलिए ज़िए और कहा दो एक ड्राइफ रूट ट्रे पैक करानी है ऐसे नहीं आइसे करानी है इतनी वड़िया करानी है लेकर नहीं घ्राना तो प्लेंगे कैसे यूस कर रहे हो जानकरी निकल वाल यार कोई दिक्कत नहीं चलो ठीक है जी बात समझ में आती है रखते इतना ही अगला टॉपिक सुरूखर के भी फाइदा नहीं होगा बाबाई